आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Read the given passage. यहाँ पे बोला गया है कि पैसेज को पढ़ने के लिए। क्वेश्चन है P, Q and R are the invertebrates which possess flippers. यहाँ बोला गया है कि PQ R जो है वहाँ पे flippers पाए जाते हैं। P is cold blooded animal whereas Q and R are warm blooded animals. तो P जो है वो cold blooded होता है, यानी हम कह सकते हैं कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनका एक्सटर्नल टेम्परेचर के साथ बॉडी का जो इंटरनल टेम्परेचर होता है वो चेंज होते रहता है। लेकिन warm blooded एनिमल्स में क्या होता है कि जो इंटरनल बॉडी टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट होता है। नेक्स्ट है Q possesses feathers as body covering whereas R possesses hairs as a body covering. तो पूछा गया है कि which option correctly identifies P and R. तो बेसिकली अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो P क्या बन जाता है, तो P जो है उसमें flippers भी पाए जा रहे हैं और वो cold blooded है, यानी हम कह सकते हैं कि P जो है ये रेप्टाइल है। और रेप्टाइल हिसाब से कंसीडर करें तो यहाँ पे फ्रॉग एम्फीबिया है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। नेक्स्ट है टर्टल जो कि रेप्टाइल में कंसीडर होता है। फिर है सील जो कि मैमल है, इसलिए ये करेक्ट नहीं है। फिर है टर्टल जो कि रेप्टाइल में करेक्ट होता है। तो इसीलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं जो P है वो टर्टल हो सकता है या फिर टर्टल ही है जो कि रेप्टाइल में कंसीडर होता है और इसमें flippers पाए जाते हैं और ये cold blooded है। नेक्स्ट दोनों को warm blooded एनिमल्स बोला गया है, जहां पे सिंपली Q में फेदर्स है, यानी Q जो है ये एक बर्ड है। तो फर्स्ट में पेंगुइन है, लेकिन पेंगुइन करेक्ट हो सकता है, लेकिन यहाँ पे फ्रॉग के वजह से ये गलत है। सील जो है वो बर्ड नहीं है या फिर यहाँ पे फेदर्स हम नहीं देख पाते हैं, तो ये भी करेक्ट नहीं होगा। फिर है फ्रॉग्स जहाँ पे नहीं दिखाई देता, और पेंगुइन्स में हम कह सकते हैं कि बर्ड्स होने की वजह से यहाँ पे फेदर्स दिखाई देता है, इसलिए Q जो है वो हो जाएगा पेंगुइन। नेक्स्ट अगर कंसिडर करते हैं तो वो है R जो कि warm blooded है और यहाँ पे हेयर्स पाए जाते हैं। तो बेसिकली अगर सील को देखा जाए तो ये मैमल्स है और इसीलिए R जो है ये मैमल ग्रुप में है, जहां पे हम कह सकते हैं कि हेयर्स जो है वो एक प्राइम कैरेक्टर है। तो इसलिए correct answer according to the question हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।